बांग्लादेश की पूर्व पीएम Sheikh Hasina ने गाजियाबाद स्थित हिंडन एयरबेस पर अपनी तीसरी रात बिताई। 3 दिन बीत जाने के बावजूद उन्हें किसी भी देश का वीजा नहीं मिला है, जिससे उनकी स्थिति और भी जटिल हो गई है। सूत्रों के मुताबिक Sheikh Hasina की उदासी और मायूसी उनके चेहरे पर स्पष्ट रूप से देखी जा रही है। अभी मौजूदा वक्त में उनकी उम्मीदें दुबई के वीजा पर टिकी हुई हैं, लेकिन अभी तक इस संदर्भ में कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है। हिंडन एयरबेस पर Sheikh Hasina की ठहरने की स्थिति पर कई कयास लगाए जा रहे हैं। सूत्रों ने बताया कि Sheikh Hasina की स्थिति को देखते हुए भारतीय अधिकारियों ने उनकी सुरक्षा और आवास की व्यवस्था को प्राथमिकता दी है। हालांकि वीजा की अनिश्चितता ने उनके मनोबल को प्रभावित किया है। इस समय उनके चेहरे पर छाई उदासी इसका स्पष्ट संकेत है। सूत्रों के अनुसार गाजियाबाद के हिंडन एयरबेस में Sheikh Hasina के लिए सरकार की ओर से सभी इंतजाम किए गए हैं। उनकी सिक्योरिटी को खासा दुरुस्त रखा गया है। इस बीच अन्य अंतर्राष्ट्रीय हस्तक्षेप की संभावना के बीच Sheikh Hasina के वीजा की प्रक्रिया को तेजी से पूरा करने के प्रयास हो रहे हैं। भारतीय विदेश मंत्रालय और अन्य संबंधित एजेंसियां इस मुद्दे को गंभीरता से ले रही हैं। इससे पहले Sheikh Hasina की ओर से हिंडन एयरबेस में कुछ जरूरत का सामान खरीदा गया था। सूत्रों के हवाले से पता चला कि बांग्लादेश की पूर्व पीएम Sheikh Hasina ने अपनी बहन और अपने लिए हिंडन एयरफोर्स स्टेशन पर बने शॉपिंग कॉम्प्लेक्स से जरूरी सामान की खरीदारी की थी। यहां से उन्होंने अपने और अपनी बहन के लिए कपड़ों की खरीदारी की। बांग्लादेश की पूर्व पीएम ने 30,000 रुपए की शॉपिंग की। सूत्रों के मुताबिक हसीना ने इसकी पेमेंट इंडियन करेंसी में की, लेकिन उनके पास नोट कम पड़ गए। इसके बाद उन्होंने भारतीय नोट कम पड़ने पर बांग्लादेशी नोटों को दिया और पूरा पेमेंट किया। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया था कि Sheikh Hasina बांग्लादेश से निकलते वक्त 4 सूटकेस और 2 बैग लेकर निकली थी, जिसमें जरूरत का सामान मौजूद था। आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं कमेंट करके जरूर बताएं और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें।